दिप्यागरवाल बिग बॉस OTT की बिनर बन चुकी है और अब उनके फैंस ये भी उम्मीद कर रहे हैं कि वो बिग बॉस सीजन 15 का वैसा बने लेकिन जस तरह से दिप्यागरवाल ने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया है कि वो बिग बॉस सीजन 15 का हसा नहीं बन रही है और उसी दोरान वरुस सुथ ने भी इस बात पर कुछ ऐसी बात कह दी है जसके बाद दिप्यागरवाल के फैंस हो गए है कुछ नाराज वर क्या कुछ कहा है वरुस सुथ ने और क्या कुछ कहा है बदले में दिप्यागरवाल के फैंस ने चलिए हम पूरी कवर बता दे हैं आपको इस वीडियो में नमस्टार मैस्टरस्टी के आप सबका स्वागित करती हूँ हमारे यूट्यूब चार्फर पर आपको बता दो कि जिस तरह से बिग बॉस OTT के विनर्शिप को पाया है जिहां फैंस काफी जादा इंपॉर्टन रखते हैं आज के जमाने में स्टार्डम के लिए वरुस और उनके बॉइफरेंड है और इस दोरान अगर वो कुछ करेंगे और फैंस को अगर थोड़ी सी भी नाराजगी हो गई तो ये दिब्यागरवाल के लिए सही नहीं है जो कि सामने आ रहे हैं कहीं प्रोजेक्ट सामने आ रहे हैं अच्छे अच्छे साथी साथ दिब्यागरवाल की फैन फालॉइंग भी काफी जादा अच्छी हो गई है लेकिन जब दिब्यागरवाल से एक फैन ली ये पूछा कि आप बिग बॉस सीजन 15 के हिस्सा क्यों नहीं बन रहे हैं तब इस बात के बारे में वरल सुद ने दिया जबाब जिहां वरल सुद ये कहते नज़र आए है कि जब दिब्यागरवाल बिग बॉस के शो से उन्हीं लोग को डिफीट कर गया आई है उन्हीं लोग को हरा कर बिग बॉस की ट्रॉफी लेकर आई है तो फिर अब क्या जरुत है उसे बिग बॉस में फिर से जानी का जी हाँ इस बात पर फैंस ने जदाया है नारास की और फैंस ये कहते नज़र आएं हैं कि इतना घमंड सही नहीं है वेल सच बात है कि दिव्यागरवाल के वॉइपरिन वरुद सुथ को इतना घमंड तो नहीं रखना चाहिए क्योंकि बिग बॉस OTT एक अलग प्लाटफॉर्म था और बिग बॉस 50 एक अलग प्लाटफॉर्म होगा वेल दोनों में काफी जादा डिफरेंसेज हैं और ये तो वक्त ही बताएगा कि फिल्हाल दिव्यागरवाल पार्टिसिपेट करेंगी की नहीं करेंगी लेकिन दिव्यागरवाल के फैंस वरुन सुथ के चलते नाराज जरूर हो गए हैं आपका क्या कुछ कहना है इस पूरी ख़वर पर हमीं कमेंट सेक्शन में जरूर बताएए साथ साथ एंटर्टेन्मेंट दुनिया के बागी ख़वरों के लिए जुड़े रही है हमार चाहते साथ धन्यवाइग